नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों, फरवरी 2022 की मंथली करंट अफेयर का ये पार्ट वन आ चुका है। जैसा कि आप सबको पता होगा दोस्तों, प्रत्येक महीने में आपको दिया करता हूं मंथली करंट अफेयर, वो भी दो पार्ट्स में होते हैं। एक तो दोस्तों एक फरवरी से लेकर के, मतलब जो भी महीना चल रहा होता है उसके एक तारीख से लेकर के पंद्रह तारीख तक की वीडियो रहती है, जिसमें हम लोग पार्ट वन कवर करते हैं। पार्ट टू में बाकी सोलह तारीख से लेकर के आगे के बाकी के जो दिन होते हैं, चाहे तीस का महीना हो या इकतीस का महीना हो, या जैसे आप फरवरी देखो अट्ठाईस या उनतीस का महीना हो, तो इसको हम लोग दूसरे पार्ट में कवर अप करते हैं। ये दोनों वीडियो बिल्कुल सही टाइम पर, सटीक टाइम पर आपके लिए आती है। जैसे कि एक से पंद्रह फरवरी सोलह तारीख को आ जाएगी। इसके बाद सोलह तारीख से लेकर के बाकी की जो तीस इकतीस तारीख की होती है वीडियो, वो एक तारीख तक मैक्सिमम आ जाती है वीडियो, या फिर कभी-कभी इकतीस तारीख को ही आ जाती है। तो आप लोग बिल्कुल फॉलो कर सकते हो। मंथली करंट अफेयर पूरा डिटेल होती है, क्या-क्या चीज़ें होती हैं इसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन होता है, इमेजेस भी शो कराई जाती हैं, जिससे आप लॉन्ग टर्म तक उसको याद कर सको, ठीक है ना। चलिए, तो बहुत ही शानदार तरीके से हम लोग शुरू करेंगे ये सेशन। आपका बहुत ही शानदार तरीके से रिवीजन होने वाला है, और जो लोग पहली बार पढ़ेंगे वो पहली बार भी बहुत ही अच्छे से समझेंगे। हर एक क्वेश्चन डिटेल में हम लोग समझने वाले हैं। इसकी क्विज वगैरह भी प्रोवाइड कराई जाती है। क्विज आपको मिलेगी हमारे एप्लीकेशन एमजेटी ऐप पर। आपको गूगल प्ले स्टोर पर जाना है, एमजेटी ऐप डाउनलोड करना है सर्च करके, और वहीं पर आपको फ्री में क्विजेज मिलेंगी, फ्री में पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। हमारी बहुत सारी ई बुक्स आती हैं, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हो, वीडियो कोर्सेज और स्टडी मटेरियल्स भी पा सकते हो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन, किस राज्य में अनुसूचित जातियों के उद्यमियों की संख्या सबसे अधिक है? तो दोस्तों अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई है जिसमें बताया गया कि महाराष्ट्र में एमएसएमई सेक्टर में दोस्तों जो एससी कैटेगरी के, जो शेड्यूल कास्ट कैटेगरी के जो एमएसएमई वाले हैं, एमएसएमई आप समझ रहे हो ना, micro small and medium enterprises, जो छोटे और लघु उद्योग वाले हैं, उद्यमी हैं, उनकी संख्या सबसे ज़्यादा है भारत में किसी भी राज्य की अपेक्षा। ओके, सेकंड पर कौन है? तमिलनाडु। तीसरे पर कौन है? राजस्थान। ओके, चौथा, पांचवा और छठे में अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश, कर्नाटक और पंजाब है। अगला देखते हैं, हाल ही में विमोचित पुस्तक फियरलेस गवर्नेंस के लेखक कौन है? फियरलेस गवर्नेंस इसकी लेखक हैं दोस्तों Kiran Bedi ji, first lady IPS of India, Bharat की पहली महिला आईपीएस अधिकारी किरण बेदी और पुडुचेरी की पूर्व उपराज्यपाल रह चुकी हैं ये। इन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी है फियरलेस गवर्नेंस, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको याद रखेंगे, ठीक है ना, फियरलेस गवर्नेंस। आगे देखते हैं, यहाँ पर देख लीजिए इमेज किरण बेदी जी हैं, तो ये बाईस जनवरी को लॉन्च की गई। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक फरवरी दो हज़ार बाईस को संसद में बजट किसने पेश किया? बजट इस महीने का सबसे चर्चित टॉपिक, और मैंने आपको डिटेल इस पर दो वीडियोस भी दी। इसके अलावा इसके अलावा आपको ई बुक में सब कुछ डिटेल्स के साथ दिया ही गया है। मैं रिकमेंड करूंगा आपको, अगर आप डिटेल वाली वीडियो नहीं देख पाए हो बजट की, तो एटलीस्ट क्वेश्चन आंसर वाली वीडियो जरूर देख लेना। यहाँ पर कार्ड में छोड़ दूंगा, आप उस पर टच करके बजट की वीडियो देख लेना। कोई भी एग्जाम की आप तैयारी क्यों ना कर रहे हो, बजट से क्वेश्चन बनना तय है, ठीक है ना। तो इसको अभी हाल ही में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने पेश किया। ये देखिए पंद्रह पॉइंट्स में मैंने आपको बहुत ही डिटेल के साथ बता करके दिया था वीडियो।
और एक वीडियो और मैंने दी थी क्वेश्चन आंसर की, वो भी आप देख सकते हैं। कुछ बुलेट पॉइंट्स हैं जिन पर हम लोग नजर डालते हैं। निर्मला सीतारमण जी अपने कार्यकाल का चौथा बजट संसद में पेश की। ये नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल का दसवां बजट था और सीतारमण जी के कार्यकाल का ये चौथा बजट था, यानी सीतारमण जी वित्त मंत्री के रूप में चौथा बजट पेश की। इस बार भी पेपरलेस ही पेश हुआ बजट। कारण था कि कागज रहित को इसको ज़्यादा पेपरलेस को ज़्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है, तो पिछली बार भी पेपरलेस बजट था और इस बार भी पेपरलेस बजट था। ठीक है, इसमें क्या कहा गया है कि 400 नई पीढ़ी की यानी न्यू जनरेशन की वंदे भारत एक्सप्रेस शुरू की जाएंगे। क्रिप्टो करेंसी पर 30% तक का टैक्स लगेगा, क्रिप्टो करेंसी से जो भी इनकम होगी। इनकम टैक्स स्लैब में कोई परिवर्तन नहीं किया जाता था, यानी जैसे आप इनकम टैक्स पहले देते थे वैसे अभी भी दोगे। 2022-23 में 25,000 किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग बनाए जाने की घोषणा हुई है। आर्थिक विकास दर ये 2021-22 में 9.27 रहने का प्रिडिक्ट किया गया है और अगले फाइनेंशियल ईयर में बताया गया है 8.0 से 8.5% तक की जीडीपी ग्रोथ रेट हो सकती है। ओके, अगला, हाल ही में एंटोनियो कोस्टा कहाँ के दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बने? तो एंटोनियो कोस्टा ये दोस्तों पुर्तगाल के एक बार फिर से प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं एंटोनियो कोस्टा, तो ये दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। इनकी पार्टी ने, जो कि है सोशलिस्ट पार्टी, 117 सीटों के साथ चुनाव जीत लिया है। ये पुर्तगाल के 119वें प्रधानमंत्री बने थे 2015 में और एक बार फिर से ये जीत चुके हैं। पुर्तगाल की राजधानी होती है दोस्तों लिस्बन और यहाँ की करेंसी होती है यूरो। अगला, दुनिया के शीर्ष सेमीकंडक्टर कंपनी कौन बनी? तो दुनिया में सेमीकंडक्टर के प्रोडक्शन के मामले में सबसे बड़ी कंपनी बन गई है सैमसंग। सैमसंग ने इंटेल को कर दिया है पीछे। इंटेल देखिए यहाँ पर पूरी लिस्ट में दिखा रहा हूँ आपको। सैमसंग जो है ये टॉप पर पहुंच गई है, इंटेल सेकंड पर है। इंटेल जो है ये अमेरिकन कंपनी है और ये साउथ कोरिया की कंपनी है सैमसंग, आप जानते ही हो। एसके हाइनिक्स थर्ड पर है, माइक्रॉन जो है ये दोस्तों चौथे पर है। ठीक है, इंटेल देखिए डाउन हुआ है और जबकि सैमसंग जो है ये अप हुआ है, ये सभी वैसे ही बरकरार है। यहाँ पर देख लीजिए आप, सैमसंग की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, साउथ कोरिया में इसका हेडक्वार्टर है और ली ब्यूंग चुल ये इसके संस्थापक हैं, सीईओ हैं किम ह्यूंग सुक। अगला, भारत का पहला यूनिकॉर्न स्पोर्ट इंटरप्राइज कौन बना? तो दोस्तों भारत का पहला यूनिकॉर्न स्पोर्ट इंटरप्राइज बन गया है Chennai super king. Chennai super king आप जानते हो आईपीएल की एक टीम है और ये भारत की पहली यूनिकॉर्न स्पोर्ट इंटरप्राइज बनी है। यूनिकॉर्न क्या होता है पहले इसको समझो आप। यूनिकॉर्न मतलब होता है कि एक ऐसी कंपनी जिसका मार्केट कैप जो है वो वन बिलियन डॉलर को क्रॉस कर जाए। वन बिलियन डॉलर बोले तो कितना? एक अरब डॉलर। एक अरब डॉलर बोले तो कितना? एक अरब डॉलर बोले तो साढ़े सात हजार करोड़ रुपए, ठीक है ना। तो इतने की अगर ऊपर की अगर कोई कंपनी बन जाती है तो उसे कहते हैं यूनिकॉर्न कंपनी। क्लियर है? यहाँ पर पचहत्तर हजार लिख दिया मैंने, साढ़े सात हजार रहेगा। चलिए अब चेन्नई सुपर किंग जो कि आईपीएल की टीम है, कैप्टनसी इसके महेंद्र सिंह धोनी संभाल रहे हैं।
और आईपीएल से रिलेटेड अभी क्वेश्चंस भी बने हुए थे क्योंकि आईपीएल का ऑक्शन हुआ, मेगा ऑक्शन हुआ। इस बार दोस्तों 10 टीमें हिस्सा ले रही हैं। दो नई टीमें आई हैं, कौन कौन सी? एक तो आई है दोस्तों लखनऊ सुपर जायंट्स, एक आई है गुजरात टाइटंस, ठीक है, लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस। लखनऊ सुपर जायंट्स के कैप्टन हैं लोकेश राहुल, गुजरात टाइटंस के हैं हार्दिक पांड्या। ओके, याद रखना आपको। और देखिए इंडिया सीमेंट्स जो इसकी पेरेंट कंपनी है, जिसकी ये जिसकी ये टीम है आईपीएल, उसकी वैल्यूएशन अभी तक वन बिलियन डॉलर नहीं पहुंची हुई है, छः हज़ार आठ सौ उनहत्तर करोड़ पर ही है। जबकि इसकी जो कंपनी, इसकी जो फ्रेंचाइजी है चेन्नई सुपर किंग, ये देश का पहला स्पोर्ट यूनिकॉर्न बन गया है। यूनिकॉर्न पर रिलेटेड अभी एक रिपोर्ट आई थी, उसमें बताया गया था कि पिछले बार वर्ष पिछले वर्ष दोस्तों 44 यूनिकॉर्न्स बढ़े हुए हैं इंडिया में, जो कि बहुत ज़्यादा तेजी से है, ठीक है। और भारत दुनिया में तीसरे स्थान पर आ गया है यूनिकॉर्न्स के मामले में, ब्रिटेन को इसने पीछे किया हुआ है। अगला देखते हैं, बजट 2022 में वित्त मंत्री ने किस समय अंतराल को अमृत काल के रूप में चुना? तो दोस्तों जो सबसे ज्यादा चर्चा का विषय रहा इस बार के बजट में वो रहा यही अमृत काल। कारण क्या था? विपक्ष का कहना है कि सरकार ने कुछ इस बार नहीं दिया, इस बार के लिए बिल्कुल सही किया, सही कह रहे हैं विपक्ष वाले। पक्ष वाले का क्या कहना है, यानी सत्ता पक्ष वाले का क्या कहना है कि हमने जो बजट पेश किया है वो आगे के 25 साल को ध्यान में रख करके बजट पेश किया गया है। आगे का जो 25 साल है इसको अमृतकाल कहा गया है। यानी अभी देखो 2022 में हम लोग आजादी का 75वां वर्षगांठ मना रहे हैं, आगे का जो 25 साल होगा यानी कि इसके बाद सौवां वर्षगांठ होगा। सौवां वर्षगांठ कब होगा? 2047 में होगा। 2047 को सौवां वर्षगांठ यानी 1947 में भारत आजाद हुआ था और 2047 में भारत हो जाएगा 100 साल का। तो इस समय अंतराल में भारत को कैसे विकसित किया जाए इसको लेकर के अमृतकाल घोषित किया गया है और इसको ध्यान में रख करके बजट पेश किया गया है। तो आजादी के 75वें से 100वें वर्ष के अंतराल को अमृतकाल कहा गया है। क्लियर होनी चाहिए बात, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, चर्चे में रहा था सबसे ज्यादा। ओके, बजट के बारे में बाकी चीजें मैं आपको बता दिया हूं। और ये जो आगे का 25 साल होगा इस पर दोस्तों निर्मला सीतारमण जी ने कहा है कि चार चीजों पर केंद्र सरकार फोकस्ड रहेगी। पीएम गति शक्ति योजना, समावेशी विकास यानी ओवरऑल डेवलपमेंट, प्रोडक्शन में वृद्धि, इन्वेस्टमेंट, इसके अलावा सनराइज अपॉर्चुनिटी, ऊर्जा परिवर्तन काल, क्लाइमेट एक्शन, इस पर निर्भरता रहेगी, इस पर ज़्यादा फोकस किया जाएगा। साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट फाइनेंसिंग की ज़्यादा इस पर फोकस रहेगी सरकार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने World Games athlete of the year 2021 जीता? तो दोस्तों अभी हाल ही में पी आर श्रीजेश ने जीता हुआ है World Games athlete of the year 2021 का अवार्ड। ये अवार्ड जीतने वाले ये पहले पुरुष खिलाड़ी हैं, पहले पुरुष खिलाड़ी हैं, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरे भारतीय हैं खिलाड़ी, ठीक है ना। अब आप सोचोगे पहले भारतीय कौन थी? पहले भारतीय रानी रामपाल थी, रानी रामपाल थी, ठीक है ना। तो रानी रामपाल पहली भारतीय बनी थी, 2019 में जीती थी। पहले पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? पी आर श्रीजेश। ये चेहरा तो आपको याद ही होगा दोस्तों, ओलंपिक में इन्होंने धमाल मचा दिया था। ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल इंडिया जीता, बहुत बड़ा योगदान इनका रहा। ये गोलकीपर हैं भारतीय हॉकी टीम के, ठीक है, पी आर श्रीजेश, तो इनको मिला है। इसके अलावा इनको अभी एफ I H awards में 2021 के लिए गोलकीपर ऑफ the year का भी अवार्ड मिला हुआ था। क्लियर। अगला देखते हैं, हाल ही में किस राज्य ने चुनावी शुभंकर सेरा का अनावरण किया? तो चुनावी शुभंकर सेरा का अनावरण किया है दोस्तों पंजाब राज्य सरकार ने। पांच राज्यों में चुनाव होने हैं, याद ही होगा आपको, बताया गया था। पांच राज्य में जैसे यूपी है, उत्तराखंड है, यूके लिख दे रहे हैं, समझ जाना आप। इसके बाद पंजाब है, इसके बाद मणिपुर है, ठीक है, और है एक गोवा। तो ये पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव शुरू हो चुके हैं और इन पांच राज्यों में एक राज्य है पंजाब, जहां पर इसने सेरा नाम का एक इलेक्शन मस्कट लॉन्च किया है। ये क्यों लॉन्च किया गया है चुनाव आयोग के द्वारा? जिससे लोगों को अवेयर किया जा सके, भैया जाओ चुनाव दो, वोटिंग करो, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा वोटिंग करो, वोटिंग को बढ़ावा देने के लिए ये शुरू किया गया है। ये स्वीप परियोजना के तहत शुरू किया गया है। स्वीप का मतलब होता है systematic voters education and electoral participation. देखिए बहुत ध्यान से सुनते चलिए, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल वीडियो होने वाली है। इससे ज़्यादा डिटेल, इससे ज़्यादा कंटेंट के साथ और इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ शायद ही आपको कहीं वीडियो मिल रही हो। यही कारण है कि आप बार बार आते हुए हो देखते देखने, और monthly Current Affairs इसलिए मैं भी रेगुलर रखता हूँ, हमेशा टाइम पर आपको दी जाती है। तो इसको आप लोग लाइक और शेयर भी किया करो, जिससे हमें भी मोटिवेशन थोड़ा सा और मिल सके। वैसे तो आप लोग इसको प्यार देते हो मुझे पता है, लेकिन थोड़ा सा लाइक वगैरह कर दिया करो। आप लोग शेयर तो करते हो, व्यूज़ तो आते हैं, लेकिन लाइक की संख्या कम रहती है। तो लाइक वगैरह कर दोगे अगर आप, तो मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगेगा कि मैंने जो ये मेहनत करके बनाई है वीडियो, ये आपको पसंद आई हुई है, ठीक है। पंजाब के बारे में यहाँ पर देख लो आप मैप में, पंजाब यहाँ पर है, चंडीगढ़ राजधानी है, और बाकी चीज़ें तो आपको बताई जाती रहती हैं, आप फिगर में भी देख सकते हो। ऐसे बहुत सारे राज्य भी आएंगे बीच बीच में, तो इसी वजह से हम लोग क्विकली बढ़ेंगे, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में तोरग्या महोत्सव 2022 मनाया गया? तोरग्या महोत्सव 2022 ये दोस्तों अभी अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया। अरुणाचल प्रदेश में तोरग्या महोत्सव मनाया गया। ये इस प्रकार से मुखौटा पहन करके सेलिब्रेट किया जाता है वहाँ के रीजनल लोगों के द्वारा। तीन दिवसीय ये त्यौहार होता है और इसका मुख्य आकर्षण का केंद्र होता है सारनाछम, ठीक है, और ये वहाँ मनाने का एक तरीका है तोरग्या महोत्सव, ठीक है। अगला देखते हैं, और यहाँ पर आप अरुणाचल प्रदेश देख सकते हैं इमेज में, कहाँ पर है? यहाँ पर है अरुणाचल प्रदेश, भारत का सबसे पूर्वी राज्य है ये। ईटानगर राजधानी है, बाकी चीजें आप देख लीजिए। अगला, हाल ही में कौन सा देश दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली flying boat the jet launch किया? तो द जेट लॉन्च किया दोस्तों यूएई ने, यूनाइटेड अरब अमीरात ने। ये दुनिया की पहली फ्लाइंग जेट होगी, यानी ऐसी जेट होगी चलेगी भी पानी में भी उड़ेगी भी, ठीक है ना, फ्लाइंग जेट होगी। इसके अलावा इसके अलावा सबसे बड़ी खास बात, ये हाइड्रोजन से चलेगी, एच टू से चलेगी, हाइड्रोजन से चलेगी, यानी कि समझ लो पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं है। हाइड्रोजन से चलने वाली ये तो है फ्लाइंग जेट, हाइड्रोजन से ही चलने वाली दुनिया की पहली ट्रेन किसने लॉन्च किया था? जर्मनी ने, ठीक है, जर्मनी में चलना भी शुरू हो गई है दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन। तो इसको the jet zero emission company के द्वारा बनाया गया है, यूएई में बनाया गया है। अगला यूएई भी आप देखना चाहो यहाँ पर देख सकते हो, भारत यहाँ पर है, यहाँ से यूएई यहाँ पर है, ठीक है। और ये मैप को लेकर के सॉरी है आप लोगों से, अभी मैप विकिपीडिया पर ऐसा ही है, अपडेटेड नहीं है, तो ये मैंने वहाँ से उठाया हुआ था, इस वजह से यहाँ पर भारत के नक्शे में थोड़ा सा आपको डिस्टर्बेंस लगेगा, ठीक है, लेकिन जल्द ही मैं इसको भी अपडेट करवा दूंगा। अबू धाबी जो है यहाँ की कैपिटल है और यूएई दिरहम यहाँ की करेंसी। खलीफा बिन जायद अल नहयान यहाँ के राष्ट्रपति हैं और आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में ही है। अगला, हाल ही में किस राज्य ने अभ्यारण्य को रामसर कन्वेंशन द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि के रूप में सूचीबद्ध किया? तो अभी हाल ही में दोस्तों गुजरात और उत्तर प्रदेश, इन दोनों राज्यों के अभ्यारण्य को दोस्तों रामसर कन्वेंशन द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि के रूप में सूचीबद्ध किया गया, यानी वेटलैंड साइट या कहें रामसर साइट के रूप में घोषित किया गया है। गुजरात और उत्तर प्रदेश में दो अभ्यारण्य को कौन कौन से हैं? एक है खिजादिया पक्षी अभ्यारण्य जो कि गुजरात में है, दूसरा है बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य जो कि है कहां पर? उत्तर प्रदेश में। अब दोस्तों भारत में रामसर साइट्स की संख्या कितनी हो गई? उनचास हो गई है, ठीक है, पहले सैंतालीस था, दो और बढ़े, अब हो गई उनचास। गुजरात चौथा आर्द्र भूमि बन गया है गुजरात का, और उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश का दसवां बन गया है ये खिजारिया। क्लियर है? चलिए, ईरान के रामसर रामसर शहर में दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर में दो फरवरी को वेटलैंड कन्वेंशन हुआ था, इसी वजह से यहाँ के द्वारा रामसर साइट घोषित किया जाना शुरू हुआ, रामसर नाम वहीं से पड़ा। दो फरवरी को मैंने आपको कई बार बताया है वर्ल्ड वेटलैंड दिवस मनाया गया। अच्छा, जो भी दिवस आए हुए हैं वीडियो के एंड में उनकी लिस्ट आपको दिखाऊंगा, जो भी ब्रांड एम्बेसडर आए हैं, जो भी पुस्तकें लिखी गई हैं इस महीने में, वो मैं वीडियो के एंड में आपको बता दूंगा। तो ये भी एक बेहतर तरीका होगा आपका रिवीजन करने का। चलिए अगला देखते हैं, हाल ही में चार फरवरी को कौन सा दिवस मनाया गया? तो चार फरवरी को दोस्तों दो महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए। एक तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड कैंसर डे, इसी को आपको ज्यादा याद रखना है। दूसरा अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस भी मनाया गया। तो उपरोक्त दोनों आपका यहाँ पर आंसर सही होगा। एक एक करके जानते हैं। पहले वर्ल्ड कैंसर डे, ये चार फरवरी को दोस्तों मनाया जाता है और क्लोज द केयर गैप, ये इस बार की थीम है, ये इंपॉर्टेंट है। थीम अगर छोटी रहे तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय कैंसर नियंत्रण संघ के द्वारा ये विश्व स्तर पर मनाया जाता है। पेरिस फ्रांस में इसी दिन सन 2000 को दोस्तों विश्व कैंसर सम्मेलन हुआ था, इसीलिए ये दिन मनाया जाना 4 फरवरी को शुरू हुआ। अच्छा, कैंसर के उपचार को क्या कहते हैं अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे कीमोथेरेपी। क्या बोलते हैं? कीमोथेरेपी, ठीक है ना, कैंसर के उपचार। तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा दूसरा जो इंपॉर्टेंट डे है वो है international day of human fraternity. तो ये भी 4 फरवरी को मनाया जाता है, मानव बंधुत्व दिवस। संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा 21 दिसंबर 2020 को मंजूरी मिली और पहली बार 2021 में मनाया गया। अगला, हाल ही में दवाइयों की होम डिलीवरी के लिए रक्षा मंत्रालय ने कौन सी योजना की शुभारंभ की? तो रक्षा मंत्रालय ने दोस्तों सेहत योजना शुरू की है। इस सेहत योजना के तहत जो दोस्तों डिफेंस से रिलेटेड जो व्यक्ति हैं, चाहे वो हमारे सैन्यकर्मी हों, चाहे वो रिटायर्ड सैन्यकर्मी हों, उनके घरों तक दोस्तों डोर स्टेप तक डिलीवरी की जाएगी मेडिसिन की, ठीक है। अगर कोई जैसे युद्ध में या फिर वार वगैरह में कई बार क्या होता है कि कोई अंग खो देते हैं, गंवा देते हैं हमारे जो जवान होते हैं, तो फिर वो आजीवन घर बैठे ही रहते हैं, उनको आने जाने में तकलीफ भी होती है, इसको भी ध्यान रखा जाएगा, इसी वजह से ये शुरू किया गया है। साथ ही साथ जो मतलब एक प्रकार से फीचर्स भी दिया जा रहा है कि हमारे सैन्यकर्मी जो होंगे वर्तमान में, उनके घर वालों को आना जाना नहीं पड़ेगा, उनके घर तक मेडिसिन पहुंचाई जाएगी इस योजना के तहत। तो भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने इसको लॉन्च किया है। राजनाथ सिंह जी का अभी एक बयान भी आया है, आपने देखा होगा, चर्चे में है काफ़ी ज़्यादा। पुष्कर सिंह धामी को फ्लावर नहीं फायर बोला है इन्होंने, पुष्पा मूवी देख करके आए हुए हैं। फिलहाल अगला देखते हैं, हाल ही में स्पिरिट ऑफ क्रिकेट अवार्ड 2021 किसने जीता? तो ICC spirit of cricket award 2021 जीत लिया है दोस्तों किसने? डेरिल मिशेल ने। ये मिला है डेरिल मिशेल को। डेरिल मिशेल यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं, न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं, न्यूजीलैंड के ये क्रिकेटर हैं और ये न्यूजीलैंड के बन गए हैं चौथे खिलाड़ी। इनसे पहले Daniel Vettori, Brendon McCullum, Kane Williamson ये अवार्ड पा चुके हैं। स्पिरिट ऑफ क्रिकेट यानी क्रिकेट में स्पिरिट की भावना जो दिखाता है, खेल भावना का प्रदर्शन करता है, उसको मिलता है, तो इस बार इन्हें चुना गया है। आईसीसी के बारे में अगर बात करें, 1909 में स्थापित हुआ था, दुबई में हेडक्वार्टर्ड है और अध्यक्ष हैं ग्रेग बार्कले। सीईओ अभी नए बनाए गए हैं जोफ एलार्डिस, इनका भी नाम आप याद रखेंगे। आईसीसी यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, क्लियर है। अच्छा दोस्तों, जनवरी मंथ की ई बुक भी आ गई है, जैसे कि हर एक महीने की ई बुक आती है और ई बुक से अगर आप पढ़ना चाहते हो तो डिटेल्स के साथ chapter by chapter full explanation के साथ आपको दी जाती है ई बुक, आप उससे रीड कर सकते हो, अपनी तैयारी पूरी कर सकते हो। इसके अलावा डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ साथ आपको प्रैक्टिस सेट भी दिया जाता है, लगभग 150 क्वेश्चन से ज़्यादा का प्रैक्टिस सेट भी होता है। ये सारी चीज़ें आप पंद्रह रुपए में सिर्फ पा सकते हो। एमजेटी ऐप पर भी मिल जाएंगे, अगर आप व्हाट्सएप पर लेना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर भी आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जाकर के तलाशना है नंबर व्हाट्सएप का, आपको मिल जाएगा नंबर, उस पर आप कांटेक्ट कीजिए या फिर एमजेटी ऐप पर जाइएगा, कहीं पर, पर भी अगर व्हाट्सएप का आइकन दिखाई दे जाए उस पर टच कीजिए, तुरंत पहुंचिए एमजेटी ऐप के व्हाट्सएप ग्रुप पर।
वहाँ पर जाइए और वहाँ से पूछिए जो भी चीज़ें हों, ई बुक कैसे लेना है या फिर कैसे क्या चीज़ें हैं, सामान्य ज्ञान का बैच है इसको कैसे लेना है, तो ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। अच्छा, एक और इन्फॉर्मेशन, अभी दोस्तों 20 तारीख तक खास ऑफर चल रहा है, S U M I T three three अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं तो फिर आपको मिलेगा 33% का डिस्काउंट हमारे जितने भी बैचेज आए हैं सब पर। तो आप बहुत सारे बैचेज आए हुए हैं उनको भी ले सकते हैं, या ये तो जीएस बैच है जिसमें आपको दिखाया गया क्या क्या चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, ई बुक वगैरह सब कुछ इसमें फ्री भी दी जाएंगी। तो ये 20 तारीख तक ऑफर रहेगा, इसको आप जाइए पता कर लीजिए, ले लीजिए अभी, वरना आप पछताना पड़ सकता है आपको, दाम बढ़ जाएंगे। हाल ही में किस खिलाड़ी को Laureus world breakthrough of the year का अवार्ड 2022 के लिए नामित किया गया? तो दोस्तों इनको नॉमिनेट किया, नॉमिनेट किया गया है नीरज चोपड़ा को। नीरज चोपड़ा आप जानते हो नीरज चोपड़ा कौन है? नीरज चोपड़ा दोस्तों पहले भारतीय एथलीट हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल दिलाया भारत को, ये पहले एथलीट बने हुए हैं, ठीक है ना। इसके अलावा ओलंपिक में जिन्होंने दिलाया, इसके अलावा दोस्तों इनको इस बार के लिए, इस बार के लिए पद्मश्री भी दिया जा रहा है, पद्मश्री भी दिया जा रहा है, खेल रत्न भी दिया जा रहा है, खेल रत्न दिया गया। इसके अलावा इन पर इनको बहुत सारी चीज़ों का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, जैसे Tata A I A, Tata A I A insurance का, ठीक है, गुड डॉट का, गुड डॉट का ब्रांड एम्बेसडर। इन्होंने 7 अगस्त को भाला फेंक में यानी कि जेवलिन थ्रो में जीता था गोल्ड, इसी वजह से सात अगस्त को, सात अगस्त को, 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाया जाना शुरू हुआ, भाला, राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस मनाया जाना शुरू हुआ, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लिंक करके याद रख सकते हो। तो इन्हें अभी नॉमिनेट किया गया, ध्यान रखना ये भी एक चीज़ कि अभी नॉमिनेट किया गया, अभी ये अवार्ड नहीं पाए हैं, ठीक है ना। अवार्ड पाने की रेस में अभी देखो 5 और व्यक्ति हैं, डेनियल मेदवेदेव हैं, एम्मा रादुकानु हैं, पेड्री हैं, यूनिमाल रोजस हैं, एरियन टिटमस हैं, ठीक है। अब इसकी घोषणा जो होगी वोटिंग पर होगी, अब देखिए कौन जीतता है। अगला, गणतंत्र दिवस की परेड में कहाँ की झांकी को सर्वश्रेष्ठ राज्य का चुनाव किया गया है, सबसे झांकी चुनी गई? तो एक बार फिर से उत्तर प्रदेश दोस्तों टॉप पर आ गया है, सबसे बेस्ट झांकी इसी की चुनी गई है, एक बार फिर से उत्तर प्रदेश की। पिछली बार भी 2021 वाली झांकी का भी पुरस्कार इसी ने जीता था, उत्तर प्रदेश ने जीता था। उत्तर प्रदेश की इस बार की झांकी में कौन-कौन था? तो इस बार की झांकी में दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो ओडीओपी योजना है ना, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना है, इसको और काशी विश्वनाथ धाम को दिखाया गया था और इसकी झांकी सबसे बेस्ट झांकी चुनी गई और इसी वजह से इसको टॉप पुरस्कार मिला। सेकंड पर रहा दोस्तों कर्नाटक और तीसरे स्थान पर रहा मेघालय। तो ये दोनों नाम भी आप याद रखेंगे, क्लियर है। टोटल 12 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने पार्टिसिपेट किया था इसमें। अगला, हाल ही में भारत ने किस ओलंपिक खेल का राजनयिक बहिष्कार किया? तो दोस्तों भारत ने भी आखिरकार शीतकालीन ओलंपिक, विंटर ओलंपिक 2022 का राजनयिक बहिष्कार कर दिया है, डिप्लोमेटिक बहिष्कार कर दिया, बायकॉट कर दिया है। कहां पर हो रहा है ये? बीजिंग में हो रहा है, ठीक है ना, बीजिंग में हो रहा है ये। और इसका इससे पहले अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, ये सब बैन कर, बायकॉट कर चुके हैं पहले से ही। राजनयिक बहिष्कार का क्या मतलब होता है कि हमारे जो ऑफिशियल्स होंगे वो आपके उद्घाटन और समारोह में, समापन समारोह में हिस्सा नहीं लेंगे, ठीक है ना। आप खिलाड़ी हिस्सा लेंगे, खिलाड़ी कोई दिक्कत नहीं है, खिलाड़ी हिस्सा लेंगे, हमारे जो, जो राजनयिक हैं वो नहीं हिस्सा लेंगे, ठीक है। तो ये हो रहा है फरवरी में, इसको याद, ये याद रखना, फरवरी में ये चल रहा है, चार फरवरी से बीस फरवरी तक हो रहा है, बीजिंग चीन में हो रहा है। इसका मस्कट चुना गया है बिंग डुएन डुएन को, और थीम है इसकी together for a shared future, ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक चीज और याद रखना है यहाँ से कि भारत ने अपना जो इकलौता एथलीट भेजा है वो है आरिफ खान, ठीक है ना, स्कीयर गेम से हैं, भारत एकमात्र खिलाड़ी भेजा है यहाँ पर। आ, ये जो विंटर ओलंपिक होता है ना, ज़्यादा फेमस होता नहीं है, ज़्यादा खिलाड़ी जाते वाते नहीं है। अगला, भारत का नया लेखा महानियंत्रक यानी सी जी ए किसे नियुक्त किया गया? तो भारत के दोस्तों नए कंट्रोल जनरल ऑफ अकाउंट्स बन गए हैं सोनाली सिंह जी। सोनाली सिंह बन गई हैं, ये नई सीजीए होंगी। किसकी जगह पर आई हैं? दीपक दास की जगह पर आई हैं। ये छब्बीसवें नंबर की हैं। आपको याद होगा दीपक दास मैंने आपको याद करवाया था, पच्चीसवें नंबर के थे, ठीक है ना। गिरीश चंद्र मुर्मू जो हैं ये कैग हैं, कंफ्यूज मत होना, बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर गिरीश चंद्र मुर्मू होंगे कि दीपक दास, गूगल पर तो गिरीश चंद्र मुर्मू दिखा रहा है। तो भैया देखो, आप एजी और जीए में अंतर कर रहे हो, सीजीए अलग होता है, सीएजी अलग होता है, ठीक है। एक होता है control, control and auditor general of India, एक होता है कंट्रोल जनरल अकाउंट, ठीक है, तो दोनों अलग है। अगला, तो यहाँ पर सोनाली सिंह जो है इनको बना दिया गया है दीपक दास की जगह पर, और उन्नीस सौ सत्तासी बैच की ये ऑफिसर है। ओके, चलिए तो अब आगे देखते हैं। हाल ही में किसने गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नामक पुस्तक लिखी? तो ये इंपॉर्टेंट बुक है, नवदीप सिंह गिल जी ने लिखी है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नाम की पुस्तक। नीरज चोपड़ा की स्टोरी इसमें इन्होंने बताई हुई है, और बाकी चीजें तो मैं आपको बता ही दिया हूं। अगला, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने? तो यूजीसी के नए अध्यक्ष दोस्तों बन गए हैं professor M Jagdish Kumar. M Jagdish Kumar यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं। ये जेएनयू के थे दोस्तों, जेएनयू के वाइस चांसलर थे, वीसी थे, ठीक है। आप कमेंट करके तब तक बताओ नई वाइस चांसलर कौन नियुक्त की गई हैं, जो कि जेएनयू के इतिहास की पहली महिला वाइस चांसलर होंगी, फर्स्ट लेडी वीसी होंगी, ठीक है, फर्स्ट लेडी वीसी होंगी जेएनयू की। कमेंट कीजिए, बताइए। चलिए, तो ये फिलहाल अब जो यूजीसी होता है उसके ये होंगे अध्यक्ष, नए अध्यक्ष होंगे। यूजीसी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अगला क्वेश्चन, भारत की महान गायिका लता मंगेशकर जी का निधन हो गया, इन्हें किस नागरिक सम्मान से सम्मानित किया जा चुका था? तो इन्हें दोस्तों भारत रत्न से, पद्म विभूषण से और पद्म भूषण से, इनमें से सभी से सम्मानित किया जा चुका था। भारत की महान गायिका लता मंगेशकर जी, शायद ही आप में से कोई होगा जो इनके बारे में ना जानता हो। लता मंगेशकर जी ने दोस्तों तीस हजार से ज्यादा गाने गाए हैं। तीस हजार से ज्यादा गाने गाने का इनके नाम वर्ल्ड रिकॉर्ड है, Guinness book of world record है, ठीक है। ये दूसरा चीज, छत्तीस से ज्यादा भारतीय भाषाओं में इन्होंने गाने गाए हैं। सोचिए, लैंग्वेज बोलने में तकलीफ होती है इतना लोगों को, ये छत्तीस से ज्यादा भाषाओं में गाना गाई हैं, वो भी बिल्कुल सुर के साथ। एक हजार से ज्यादा हिंदी फिल्मों में इन्होंने गीत गाए हुए थे। दो हज़ार एक में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इसके अलावा उन्नीस सौ उनहत्तर में पद्म भूषण, दादा साहब फाल्के अवार्ड उन्नीस सौ नवासी में, महाराष्ट्र भूषण उन्नीस सौ सत्तानवे में, पद्म विभूषण उन्नीस सौ निन्यानवे में सम्मानित किया गया। इनको queen of melody, nightingale of India, voice of the millennium के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर? अगला देखते हैं। अच्छा, ये राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार पाँच तक। अगला, हाल ही में किसने राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम एन एल एम सी की स्थापना की? तो अभी हाल ही में भारत सरकार ने दोस्तों राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण निगम की स्थापना की है, नेशनल लैंड मोनेटाइजेशन कॉर्पोरेशन। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब भारत की जो सरकारी संस्थाएं हैं उनके कैंपस में जो जमीनें फालतू की पड़ी हुई हैं, जो वेस्ट हैं, यूज की नहीं हैं, उनको मोनेटाइज किया जाएगा। मोनेटाइज किया जाने का मतलब क्या? उनसे अब धन अर्जित किया जाने का सोर्स बनाया जाएगा। यानी अब उनको लीज पर दिया जा सकता है, उनको बेचा जा सकता है, उनको किराए पर दिया जा सकता है। तो इससे उसकी अर्निंग आएगी और वो जो फालतू में पड़ी हुई जमीन है उससे अर्निंग होगी सरकार की, ठीक है ना। तो ये नेशनल लैंड मोनेटाइजेशन कॉर्पोरेशन की स्थापना किसने की है? भारत सरकार ने की है। इसके तहत कुछ रूल्स रेगुलेशंस बनाए गए हैं जो आगे इसी के द्वारा, निगम के द्वारा रेगुलेट किए जाएंगे। ओके, अगला देखते हैं। अंडर नाइनटीन विश्व कप दो हज़ार बाईस किसने जीता? इसको जीत लिया दोस्तों भारत ने। इंडिया के लिए एक और खुशखबरी है, भारत अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस जीत लिया हुआ है, ठीक है। भारत की जो टीम है देखिए यहाँ पर है, भारत ने इंग्लैंड को हराया, लगान वसूला, इंग्लैंड को हराया और लगान का बदला लेते हुए जीत लिया अंडर नाइनटीन। याद रखना है आप, अंडर नाइनटीन है ये। इससे पहले कब कब भारत अंडर नाइनटीन जीता? सन दो हज़ार में जीता था। चलिए यहाँ पर लिखा हुआ होगा, हाँ बिल्कुल। तो मोहम्मद कैफ की कप्तानी में सन दो हज़ार में जीता, उसके बाद विराट कोहली कप्तानी में दो हज़ार आठ में, फिर उन्मुक्त चंद दो हज़ार बारह और पृथ्वी शाह दो हज़ार अठारह की कप्तानी में भारत ने जीता है विश्व कप। इसके अलावा भारत फाइनल में उप विजेता भी रहा, यानी रविकांत की शुक्ला की जी की कप्तानी में दो हज़ार छह में, ईशान किशन की कप्तानी में दो हज़ार सोलह में, प्रियम गर्ग की कप्तानी में दो हज़ार बीस में भारत ने फाइनल में जाकर के अपना मतलब उप विजेता रही, फाइनल मैच हार गए। ईशान किशन दोस्तों ये नाम आपको दिख रहा है, याद रखना है। एमआई मुंबई इंडियंस की टीम ने इनको इस बार सबसे महंगे दाम में खरीदा है। इस बार के आईपीएल में ये सबसे महंगे खिलाड़ी हैं, पंद्रह दशमलव दो पाँच करोड़ में इनको खरीदा गया है। क्लियर है, आईपीएल में मुंबई इंडियंस की टीम से खेलेंगे। इस बार का वर्ल्ड कप जो था कहाँ आयोजित हुआ? पहली बार वेस्ट इंडीज में आयोजित हुआ। अगला, एनसीईआरटी के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए? तो एनसीईआरटी के नए निदेशक दोस्तों नियुक्त हुए हैं कौन? दिनेश प्रसाद सकलानी। दिनेश प्रसाद सकलानी यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं। देखिए एनसीईआरटी बहुत इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी यानी national council of educational research and training. तो इनको अगले पांच वर्ष या इनकी उम्र क्या पैंसठ वर्ष तक जो भी पहले हो जाएगा तब तक के लिए नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन, भारत सरकार ने मध्य प्रदेश के किन स्थान के नाम को बदलने की मंजूरी दी? तो भारत सरकार ने दोस्तों मध्य प्रदेश के तीन स्थानों के नाम को बदलने की मंजूरी दी है। ये तीन स्थान कौन कौन से हैं? होशंगाबाद, शिवपुरी और बाबई। तो मध्य प्रदेश की जो सीएम है शिवराज सिंह चौहान, इन्होंने सरकार, केंद्र सरकार की तरफ अर्जी लगाई थी, इन तीन नामों को हम बदलना चाहते हैं। केंद्र सरकार ने कहा ठीक है बदल लो, नाम रख लो। होशंगाबाद नगर नर्मदापुरम अब होगा, शिवपुरी जो होगा वो कुंडेश्वर धाम होगा और बाबई जो होगा वो माखन नगर होगा। माखन नगर से याद रखना ये माखन लाल चतुर्वेदी जी के नाम पर है जो कि साहित्यकार रहे हैं। अब मध्य प्रदेश आया है, यहाँ पर आप देखेंगे लोकेशन इंडिया के मैप में यहाँ पर मध्य प्रदेश है, भोपाल राजधानी है, शिवराज सिंह चौहान सीएम है। अगला अगला क्वेश्चन है, जेएनयू की पहली महिला कुलपति कौन बनी? आप में से किन किन लोगों ने कमेंट किया था, मिला लो। शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित, ये दोस्तों जेएनयू की पहली महिला कुलपति बनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जेएनयू यानी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में स्थित है और इसकी दोस्तों ये पहली महिला कुलपति बनी है। यहाँ पर इमेज में आपको दिख रही है, ये कभी जेएनयू में ही पढ़ा करती थी और आज कुलपति हैं, पहली महिला कुलपति बन गई हैं। अभी ये वर्तमान में बात किया जाए तो इससे पहले ये महाराष्ट्र में सावित्रीबाई फुले विश्वविद्यालय में कुलपति थी, अभी ये यहाँ पर नियुक्त की गई हैं। ये तेरहवीं वाइस चांसलर होंगी। किसकी जगह पर आई हैं? मैंने अभी आपको बताया एम जगदीश कुमार जी की जगह पर, जिन्हें अभी यूजीसी का बनाया गया है अध्यक्ष। ठीक है, अच्छा ये तो है कुलपति यानी वाइस चांसलर। चांसलर कौन होते हैं? चांसलर होते हैं भारत के प्रेसिडेंट, जिसे कहते हैं हिंदी में कुलाधिपति। तो रामनाथ कोविंद जी ने वो वही नियुक्त भी करता है, तो यानी राष्ट्रपति के द्वारा ही नियुक्त की गई हैं। अगला, हाल ही में आईओसी ने 2028 के ओलंपिक में किस खेल को शामिल करने की मंजूरी दी? तो आईओसी यानी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने 2028 के ओलंपिक में दोस्तों सर्फिंग, स्केटबोर्डिंग और स्पोर्ट क्लाइंबिंग, इन तीनों को शामिल करने की मंजूरी दी है। 2028 का ओलंपिक होना कहाँ है? तो दोस्तों 2028 का ओलंपिक जो होगा ये होगा कहाँ पर? लॉस एंजल्स में, लॉस एंजल्स अमेरिका में, ठीक है ना, लॉस एंजल्स अमेरिका में। 2024 वाला कहाँ होगा? पेरिस में होगा। 2032 का भी घोषणा हो चुका है, ये होगा ब्रिस्बेन में। ब्रिस्बेन, ब्रिस्बेन कहाँ पर है जी? ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया में। पेरिस कहाँ पर है? फ्रांस में। ओके, ये चौंतीसवां होगा, अट्ठाईस, दो हज़ार अट्ठाईस में जो होगा ओलंपिक, ये चौंतीसवां संस्करण होगा। अभी हुआ था टोक्यो में 2020 वाला, ठीक है, जो कि बत्तीसवां था संस्करण। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बारे में बात करें तो अठारह सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई थी और दो साल बाद के बाद अठारह सौ, अठारह सौ छियानवे में पहली बार आधुनिक खेल आयोजित कराए गए थे। मुख्यालय लुसाने में है, स्विट्जरलैंड में। अध्यक्ष हैं थॉमस बाक। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की क्रिकेट टीम 1000 वनडे खेलने वाली पहली टीम बनी? तो वो बन गई दोस्तों भारत। भारत की टीम दोस्तों 1000 ओडीआई मैच खेल चुकी है, दुनिया में सबसे ज्यादा है, 1000 ओडीआई मैच जीती हुई है, ठीक है। दूसरे स्थान पर कौन है? दूसरे स्थान में है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया भी बहुत पीछे है, नौ सौ अट्ठावन वनडे मैच खेली हुई है, ठीक है। और इंडिया बहुत ज़्यादा आगे है, इंडिया 500 वनडे मैच इसमें से जीती है 1000 में से और 431 मैच हारी है। अभी अभी जो तीन मैचों की सीरीज हुई थी वेस्ट इंडीज से, तीन के तीनों भी जीत गई इंडिया, ठीक है। तो यानी अभी एक्चुअल डाटा कहे तो यहाँ पर तीन बढ़ा दो, यहाँ पर भी तीन बढ़ा दो। कोविड नाइन्टीन डीएनए वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? भारत, जो कोविड नाइन्टीन का डीएनए वैक्सीन लगाएगा, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। तो ये 12 वर्ष से 17 वर्ष की आयु के बच्चों को टीकाकरण करने के लिए भारत ने मंजूरी दे दी है, ठीक है। जाइडस कैडिला का ये डीएनए वैक्सीन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 में शीर्ष पर है? तो दोस्तों प्रेस स्वतंत्रता रिपोर्ट आई है जिसमें टॉप पर है जम्मू कश्मीर। देखिए ये अच्छी बात नहीं है कि टॉप पर है तो मतलब अच्छी रैंक है, ये एक, ये खराब सेंस में अच्छे पर है। यानी इस रिपोर्ट में बेसिकली ये बताया गया है कि कौन से राज्य में वहाँ के जो मीडिया कर्मी हैं उन पर ज़्यादा से ज़्यादा पाबंदी लगाई जाती है, ठीक है ना। यानी प्रेस स्वतंत्रता में सबसे कम एक प्रकार से करें टॉप पर कौन है, तो सबसे कम वाले संख्या में टॉप पर है जम्मू कश्मीर, यानी जम्मू कश्मीर में सबसे खराब स्थिति है प्रेस स्वतंत्रता की, ठीक है। सेकंड पर उत्तर प्रदेश है जहां पर सबसे खराब स्थिति है प्रेस स्वतंत्रता की, थर्ड पर मध्य प्रदेश, फिर त्रिपुरा और उसके बाद दिल्ली है। रिपोर्ट जारी किया है right and risk analysis group ने। इसने ये बताया है कि राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में पत्रकारों पर कितने हमले हुए, कितने अटैक हुए या उन पर कितना रिस्क था, वो कितना स्वतंत्र थे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने साइबर बीमा के लिए किस बैंक के साथ समझौता किया? तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ने दोस्तों एयरटेल पेमेंट बैंक के साथ साइबर बीमा के लिए समझौता किया है। साइबर बीमा, साइबर इंश्योरेंस एक नया प्रकार का एक नया कॉन्सेप्ट है। जब आप पर साइबर अटैक होंगे ना, साइबर अटैक हुआ या फिशिंग हुआ, फिशिंग आप समझते हो जो गलत तरीके से आपसे पैसा वसूल लिया जाता है, फिशिंग हुआ, ये सब चीजों के लिए ये इंश्योरेंस होगा। ये एयरटेल थैंक्स ऐप जो आता है उसी पर इंश्योरेंस होगा। एयरटेल थैंक्स ऐप आपको डाउनलोड करना है। आपका debit card, credit card, banking या जो भी चीज़ों से रिलेटेड कोई अगर धोखाधड़ी हो जाती है, वित्तीय धोखाधड़ी होती है, तो उसके लिए ये बीमा काम करेगा, ठीक है, आपको रिटर्न करेगा। एयरटेल पेमेंट बैंक की स्थापना 2017 में हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। अनुब्रत विश्वास जी इसके एमडी और सीईओ हैं। वहीं आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस जो है मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और भार्गव दास गुप्ता इसके एमडी और सीईओ हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस पुलिस फोर्स ने राष्ट्रव्यापी ऑपरेशन आहट शुरू किया?
तो अभी हाल ही में ऑपरेशन आहट शुरू किया है दोस्तों, किसने? आरपीएफ ने, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने। ऑपरेशन आहट क्या काम करेगा? ऑपरेशन आहट दोस्तों ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए ये काम करेगा। ह्यूमन ट्रैफिकिंग बोले तो जो ह्यूमंस होते हैं उनकी तस्करी रोकना, ठीक है, खास करके महिलाएं और बच्चों, इनकी जो तस्करी होती है उनको रोकने के लिए, उनको तस्करों के चंगुल से बचाने के लिए ट्रेनों में ये शुरू किया जाएगा ऑपरेशन आहट। आरपीएफ के बारे में बात करें तो अठारह सौ बहत्तर में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और महानिदेशक है संजय चंदर। अगला, हाल ही में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक कौन बने? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक दोस्तों बन गए हैं कौन? Doctor S Unni Krishnan Nair. कौन? Doctor S Unni Krishnan Nair. अब देखिए यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं, इनसे पहले कौन थे? इनसे पहले थे एस सोमनाथ। एस सोमनाथ। अच्छा, एस सोमनाथ अब कहाँ पर हैं? ये इसरो के चीफ बन गए हैं, इसरो के चीफ बन गए हैं, ठीक है। तो अब इनकी जगह पर जो ये बने हुए हैं विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक, वो एस डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नायर बने हुए हैं। आगे चल करके यही हो सकता है कि यही बन जाएं इसरो के अध्यक्ष, क्योंकि इससे पहले दोस्तों के सिवन जो बने थे, के सिवन, के सिवन भी पहले विक्रम साराभाई के अंतरिक्ष के अध्यक्ष थे, उसके बाद इसरो के अध्यक्ष बने, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरसठ में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र की स्थापना हुई थी, इसरो का ही एक यूनिट है ये भी। यहाँ पर आप देख लो फार्मर डायरेक्टर्स कौन-कौन रहे हैं। देखिए ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसरो और डीआरडीओ वगैरह ये साफ तौर पर एनटीपीसी जो सीबीटी टू की तैयारी कर रहे हैं ना, उनके लिए है। सीबीटी टी, सीबीटी टू के लिए जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए space mission, international space mission, ये सब डायरेक्टली सिलेबस में लिखा गया है जीएस में। अच्छा, एनटीपीसी सीबीटी टू बहुत ज़्यादा मुश्किलों के बाद अब एनटीपीसी सीबीटी टू में आप लोग पहुंचे हो, तो ऐसे में बहुत लोगों की डिमांड पर, आप लोग की जरूरत के अनुसार पर एक कोर्स लाया गया है, एक बैच लाया गया है आपके लिए आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी टू के लिए। खास तौर पर ये आपका जीके, जीएस और करंट अफेयर मजबूत करने के लिए होगा। आप अगर सिलेबस देखे होगे तो उसमें आपको अंदाज़ा तो लग गया होगा कि 80% तो इसमें करंट अफेयर पूछा जाना है, सिर्फ 20% में स्टैटिक जीके पूछा जाना है। फिर भी ये जो स्पेशल बैच होगा इसमें आपको पूरा का पूरा 100% कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी एनटीपीसी सीबीटी टू के लिए। केवल ये जीएस जीके बैच के लिए है बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। यानी जो 50 नंबर का ये क्वेश्चन है आपका, 50 क्वेश्चन, ये 50 क्वेश्चन कैसे आप तैयार कर पाओगे, इसको कैसे इंश्योर कर पाओगे, कंफर्म कर पाओगे, ये स्ट्रेटेजी पूरी बताई जाएगी और मेरे द्वारा आपका क्लास लिया जाएगा, सही टाइम पर सब कुछ कंप्लीट कराया जाएगा। इसके बारे में आगे आने वाले दिनों में और ज़्यादा डिटेल आपको बताया जाएगा। तो ये कोर्स, क्योंकि ये मंथली करंट अफेयर की वीडियो है जो आप देख रहे हो, तो आगे आने वाले टाइम पर जब आप इसको देख रहे होगे तो हो सकता है बैच लॉन्च हो गया हो। तो अगर आप एनटीपीसी सीबीटी टू के एस्पिरेंट हैं तो आप जा करके चेक करें एमजेटी ऐप पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए? तो उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों कौन बनाए गए हैं?
अक्षय कुमार। अच्छा, सीबीटी टू में बहुत कम टाइम बचा हुआ है, तो ऐसे में आपको जल्द से जल्द जुड़ना चाहिए, ठीक है, जिससे आप पूरा का पूरा सिलेबस कवर कर सको, नहीं तो लास्ट में यही होगा कि अब इसको पढ़ें या उसको पढ़ें, ठीक है। चलिए, अक्षय कुमार जी को बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर। पुष्कर सिंह धामी यहाँ पर दिख रहे हैं आपको, उत्तराखंड के ये सीएम हैं और अक्षय कुमार ये हैं, ठीक है। इससे पहले दोस्तों ऋषभ पंत जो भारतीय क्रिकेटर हैं, जो कि उत्तराखंड के रुड़की के ही रहने वाले हैं, इनको भी बनाया गया था उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अलग अलग योजनाओं के लिए बनाया जाता है, जैसे भारत की फील्ड हॉकी खिलाड़ी है वंदना कटारिया, इनको भी अभी हाल ही में बनाया गया था उत्तराखंड में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है। तो तीनों हैं, ये स्वच्छता अभियान के हैं अक्षय कुमार, ठीक है। और उत्तराखंड के बारे में यहाँ पर आप देख लो, लोकेशन अगर आप देखना चाहोगे तो उत्तराखंड यहाँ पर है। सन 2000 में 9 नवंबर को, 9 नवंबर सन 2000 में उत्तर प्रदेश से अलग हुआ, 13 जिलों के साथ ये अलग हुआ था। Dehradun winter capital, Gairsain summer capital. अगला, ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अनुसार एशिया का सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? तो ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स ने अभी हाल फिलहाल में जो रिपोर्ट जारी की है, इसमें सबसे टॉप पर एशिया के सबसे ज्यादा अमीर व्यक्ति बन गए हैं गौतम अडानी। गौतम अडानी ने एक बार फिर से मुकेश अंबानी को पीछे कर दिया है। तो अभी देखिए ये आगे पीछे लगा रहेगा, फर्स्ट टू फर्स्ट टू की रेस लगी रहेगी। फिलहाल जो रिपोर्ट जारी होती है तीन तीन महीनों में जारी होती है, तो अभी वाली जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार गौतम अडानी है टॉप पर, ठीक है ना, कभी भी परिवर्तित हो सकता है ये। तो यहाँ पर देखिए अडानी ग्रुप के चेयरमैन गौतम अडानी, रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक मुकेश अंबानी। ये बड़ी गर्व की बात है दोस्तों, टॉप टू पर एशिया, एशिया में कि एशिया के टॉप टू सबसे अमीर व्यक्तियों में भारतीय हैं दोनों, ठीक है ना। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नासा द्वारा अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को कब सेवानिवृत्त किया जाएगा? तो नासा के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय जो स्पेस स्टेशन है उसको 2031 में दोस्तों रिटायर किया जाएगा। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ये उन्नीस सौ अट्ठानवे में 1998 को लॉन्च किया गया था, रसिया के एक रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, यानी यहाँ पर कई देशों के द्वारा मिलकर के ये स्पेस स्टेशन बनाया गया। हालांकि अभी जो है सबसे ज़्यादा आधिपत्य जो है नासा का ही है, क्योंकि नासा ही सबसे ज़्यादा पावरफुल है स्पेस टेक्नोलॉजी में। तो उसके द्वारा ये घोषणा की गई है कि 2031 में इसे रिटायर कर दिया जाएगा, ठीक है। और इसको प्रशांत महासागर के एक निर्जन इलाके में दुर्घटनाग्रस्त किया जाएगा, यानी वहां पर डिस्ट्रॉय किया जाएगा पॉइंट निमो नाम का स्थान पर, तो ये भी पूछा जा सकता है। क्लियर। नासा के बारे में बात करें तो National Aeronautics and Space Administration America की स्पेस एजेंसी है ये। बिल नेल्सन इसके अध्यक्ष हैं। उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई थी और यहाँ पर भी डिटेल लिखा गया है, आप देख सकते हैं। अगला, अहमदाबाद की आईपीएल टीम का नया नाम क्या रखा गया? इसका नाम होगा गुजरात टाइटंस। लखनऊ वाली जो टीम है उसका नाम होगा लखनऊ सुपर जायंट्स, ठीक है ना। तो लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस दो नई टीमें इस बार इंट्रोड्यूस हुई हैं। अब से आईपीएल में 10 टीमें खेला करेंगी, ठीक है ना। चलिए अगला देखते हैं, इस बार पंद्रहवां संस्करण है।
गुजरात टाइटंस के कैप्टन कौन है? हार्दिक पांड्या। और कोच कौन है? आशीष नेहरा। इसको सीवीसी कैपिटल ग्रुप ने 5625 करोड़ में खरीदा है। और वहीं लखनऊ की टीम जो है उसको किसने खरीदा था? गोयनका टीम ने, गोयनका कंपनी ने खरीदा था, गोयनका ग्रुप ने। लोकेश राहुल उसके कैप्टन। अगला, वित्तीय वर्ष 2020-21 में पीएम केयर फंड का कोष कितना गुना बढ़ गया? तो वित्तीय वर्ष 2020-21 में दोस्तों पीएम केयर फंड का कोष बढ़ करके तीन गुना हो गया, ठीक है ना। पीएम केयर फंड आपको याद होगा, आप लोगों ने भी डोनेट किया रहा होगा। कोविड नाइन्टीन के दौरान पीएम मोदी ने पीएम केयर फंड की घोषणा की थी, जिसमें आम नागरिक भी इसमें योगदान अपना दे सकते हैं। तो इसकी टोटल अभी ऑडिट स्टेटमेंट आई है, इसमें बताया गया है कि तीन हजार नौ सौ छिहत्तर दशमलव एक सात करोड़ रुपए अभी तक खर्च हुए हैं। टोटल इकट्ठा हुए हैं दस हजार नौ सौ नब्बे दशमलव एक सात करोड़। अभी भी फंड में सात हजार तेरह करोड़ रुपए बकाया है, ठीक है ना। तो इसमें सबसे ज़्यादा खर्च अगर पूछा जाए तो कोविड वैक्सीन को खरीदने में किया गया है, छः दशमलव छः करोड़ डोज खरीदी गई है तेरह सौ बानवे दशमलव आठ दो करोड़ में। पीएम केयर फंड एक राष्ट्रीय कोष है, राष्ट्र को समर्पित एक कोष है। 27 मार्च 2020 को इसकी शुरुआत हुई थी। अगला, भारत का पहला बायोमास आधारित हाइड्रोजन संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये दोस्तों स्थापित किया जाएगा कहां पर? मध्य प्रदेश में। इंडिया का पहला बायोमास बेस्ड एक हाइड्रोजन ये संयंत्र होगा और मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में ये स्थापित किया जा रहा है। एच टू फिर से आ गया, देखिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन मतलब मैंने आपको बताया जीरो कार्बन एमिशन, ठीक है ना। ये फ्यूचर गैस, फ्यूचर ईंधन इसीलिए कहा जाता है। और 24 करोड़ रुपए की लागत से मध्य प्रदेश के खंडवा जिले में ये बनाया जा रहा है। हर दिन 30 टन बायोमास फ्री स्टॉक से 1 टन हाइड्रोजन का उत्पादन करेगा। अब जब हाइड्रोजन का उत्पादन होने लगेगा तो हाइड्रोजन को ईंधन के रूप में यूज करना आसान हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए बाटोमो एनर्जी लिमिटेड और बीजल ग्रीन एनर्जी के द्वारा ये बनाया जा रहा है। मध्य प्रदेश आप देख ही लिए हो। आगे बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की। यूएनईपी ने माझी वसुंधरा अभियान का समर्थन करने के लिए किस राज्य से समझौता किया? तो यूएनईपी यूनाइटेड नेशन के एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने दोस्तों अभी हाल ही में महाराष्ट्र के साथ मिलकर के माझी वसुंधरा अभियान शुरू किया है। माझी वसुंधरा अभियान, इसके तहत दोस्तों बेसिकली अवेयरनेस फैलाया जाएगा कि कैसे अपनी धरती को पर्यावरण से खुशहाल रखा जाए, पर्यावरण वहां पर अच्छा कैसे रखा जाए, पर्यावरण में विकास कैसे किया जाए, ठीक है। साथ ही साथ जो क्लाइमेट चेंजेस होते हैं उनसे कैसे बचाया जाए। माझी वसुंधरा का मतलब होता है मेरी धरती, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में। नैरोबी केन्या में इसका हेडक्वार्टर है और अध्यक्ष है इंगर एंडरसन। अगला क्वेश्चन, हाल ही में अठारहवां स्वर्गीय माधवराव लिमये पुरस्कार किसने जीता? तो अठारहवां स्वर्गीय माधवराव लिमये पुरस्कार जीता है किसने? नितिन गडकरी जी ने, नितिन जयराम गडकरी जी। तो इन्होंने यह पुरस्कार जीता है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं।
और इनको पहली बार 2020-21 के लिए ये पुरस्कार दिया गया है दक्ष संसद सदस्य के रूप में। ये पुरस्कार लिमये की स्मृति में, माधवराव लिमये की स्मृति में उनकी बेटी शोभा नेर्लीकर के द्वारा शुरू किया गया था। पचास हजार रुपए दिए जाते हैं और एक स्मृति चिन्ह दिया जाता है। अगला, हाल ही में किस देश ने भारतीय व्यापारियों को बिना वीजा प्रवेश की अनुमति देने की घोषणा की? तो दोस्तों मालदीव जो है इसने घोषणा की है कि 90 दिनों तक भारत के जो व्यापारी हैं या भारत के ऐसे व्यक्ति जो व्यापार करने के उद्देश्य से आए हैं वो बिना वीजा के भी एंट्री कर सकते हैं। तो यानी वीजा फ्री एक्सेस कर दिया है भारत के लिए 90 दिनों की अवधि के लिए। मालदीव की बात करें तो राजधानी इसकी माले होती है, प्राइम मिनिस्टर हैं इब्राहिम मोहम्मद, मुद्रा होती है मालदीवियन रुपया। अगला क्वेश्चन, हाल ही में कर्नाटक का कौन सा जिला स्कूल में हिजाब बैन को लेकर के चर्चे में रहा? तो कर्नाटक का एक जिला है उडुपी, वहां पर दोस्तों स्कूल में हिजाब बैन को लेकर के ये चर्चे में रहा था। एक्चुअली में छह लड़कियों को, छह मुस्लिम महिलाओं को कॉलेज प्रशासन ने, कॉलेज के टीचर्स ने क्लास में घुसने से मना कर दिया था। कारण था हिजाब पहन करके वो आई थी। उनको कैंपस में ही रखा गया, लेकिन क्लास में घुसने से घुसने से मना कर दिया गया। तो इसको लेकर के वो लोग विरोध प्रदर्शन करने लगी। धीरे धीरे मामला बढ़ता गया। जो हिंदू छात्र छात्राएं थे वो भगवा पहन करके आने लगे। फिर मामला गया कोर्ट में और इसके बाद हिजाब और भगवा पर टेम्पोरली बैन कर दिया गया है, यानी अभी फिलहाल के लिए रोका गया है जब तक निर्णय ना आ जाए, फैसला ना आ जाए। ये मुद्दा केवल कर्नाटक के एक जिले का था और धीरे धीरे हालांकि कुछ जगह छुटपुट जगह कुछ और जगह दिखाई दिया मामला, कुछ लोग काफ़ी ज़्यादा प्रयास भी किए उछालने की, इसको ग्लोबल टेंशन बनाने की, लेकिन वो सफल नहीं हो पाए और जो कि अच्छी बात है। ये एक छोटा सा मामला था, इसको वहीं पर रह जाना चाहिए था। हमारी जो हाई कोर्ट्स है, हमारी जो सुप्रीम कोर्ट है वो बिल्कुल सक्षम है इससे निपटने के लिए। तो ग्लोबल मुद्दा लोगों के अनुसार बन नहीं पाया जो लोग चाहते थे, जो खिलाफ थे भारत के। चलिए फिलहाल इसमें जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, जो याद रखने वाली बात है, उसमें यह है कि इन छात्राओं ने तर्क दिया था कि अनुच्छेद 14 और अनुच्छेद 25 के तहत इनके मौलिक अधिकारों का ये हनन है। इसके लिए एक रेफरेंस दिया था इसने केरल हाईकोर्ट का, केरल हाईकोर्ट का एक फैसला था, उसी का रेफरेंस दिया गया था जिसमें हिजाब पहनना मौलिक अधिकार माना गया था। ठीक है, चलिए मैंने आपको बताया था ना अनुच्छेद 31 के तहत क्या होता है, संवैधानिक अधिकारों का उपचार होता है। ठीक है ना, तो ये आपको याद रखना है। अगला, टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2021 में मुंबई किस स्थान पर है? तो अभी टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स आई हुई है, इसमें यह बताया गया है कि दुनिया में सबसे भीड़ भाड़ वाले, ट्रैफिक के मामले में सबसे भीड़ भाड़ वाले शहर कौन से हैं? तो उसमें टॉप पर है दोस्तों इस्तानबुल। कौन है? इस्तानबुल, जो कि तुर्की का है। सेकंड पर है मॉस्को, मॉस्को मॉस्को जो कि रसिया की राजधानी है, लेकिन ये भी मुंबई ही नहीं है। मुंबई कहाँ पे है भैया? क्वेश्चन तो मुंबई का पूछा गया है, तो आप बताएंगे पांचवें स्थान पर है मुंबई। मुंबई है पांचवें स्थान पर, दसवें स्थान पर है बेंगलुरु, नई दिल्ली का स्थान है ग्यारहवां, पुणे का स्थान है इक्कीस। टॉप 25 में दोस्तों चार भारतीय शहर हैं। ठीक है, चलिए तो टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स आया है, ट्रैफिक के मामले में भीड़ भाड़ वाले शहर। इस्तानबुल जो है तुर्की में है। अगला, हाल ही में विमोचित पुस्तक अटल बिहारी वाजपेयी के लेखक कौन है? तो वो है दोस्तों सागरिका घोष। सागरिका घोष जी एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, यहाँ पर आपको दिख रही है इमेज में। इन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी जी पर इनकी एक बायोग्राफी है लिखी हुई है और काफ़ी रिसर्च के बाद, तीन सालों की रिसर्च के बाद ये लिखा हुआ है इन्होंने पुस्तक। और इन्होंने इससे पहले इंदिरा गांधी जी पर लिखा हुआ था, India's most powerful prime minister, ठीक है। तो Indira India's most powerful prime minister के नाम से इनकी पुस्तक इससे पहले आ चुकी है। अगला, ESPN Cricinfo ने कैप्टन ऑफ the year का पुरस्कार 2022 के लिए किसको दिया? तो दोस्तों ESPN Cricinfo एक वेबसाइट है क्रिकेट से रिलेटेड, इसने केन विलियमसन को दिया है कैप्टन ऑफ the year का पुरस्कार। इसने ऋषभ पंत को भी एक पुरस्कार दिया है। केन विलियमसन यहाँ पर आपको इमेज में दिख रहे हैं, न्यूजीलैंड के ये कैप्टन है, न्यूजीलैंड के ये कैप्टन है, इनको ये मिला है। इसके अलावा ऋषभ पंत को बेस्ट मेंस टेस्ट बैटिंग का भी पुरस्कार मिला है सेम में, ठीक है। और यहाँ पर पूरी लिस्ट है, आप देख सकते हैं पॉज करके वीडियो, फिलहाल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं कुछ, ठीक है, बस यही बेस्ट मैन वाला इंपॉर्टेंट था। अगला, किसके अनुसार अटल टनल को सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के रूप में मान्यता मिली? तो दोस्तों अभी हाल ही में वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने अटल टनल को मान्यता दी है सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग के बारे में। इसके अलावा यह भी बताया गया है कि दस हजार फीट से ऊपर दुनिया के सबसे ज्यादा ऊंचाई पर दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग है ये, ठीक है। रोहतांग दर्रे के नीचे बनी हुई है ये, लेह मनाली राजमार्ग को जोड़ती है पूर्वी पीर पंजल हिमालयी रेंज में। ये पॉइंट याद रखना आपको, ये पॉइंट डायरेक्टली पूछा जाएगा, अटल टनल कहाँ है, अटल सुरंग कहाँ पर है, तो ये आप याद रखेंगे, ठीक है ना। ये लाइन मैं बार बार फोर्स कर रहा हूँ, इसको आप याद रखेंगे, ये पूछा जाएगा जरूर। इसके अलावा 9.02 किलोमीटर की लंबाई है, ये भी आपके पूछा जा सकता है, ठीक है। अगला, EIU democracy index 2021 में भारत किस स्थान पर है? भारत ने दोस्तों बहुत ही बेटर छलांग लगाई है इस बार, तिरपन स्थान पर पिछले, पिछली बार था, तिरपनवें स्थान से छलांग लगाकर छियालीसवें स्थान पर आ गया है। डेमोक्रेसी इंडेक्स यानी लोकतंत्र सूचकांक, लोकतंत्र, ठीक है, लोकतंत्र सूचकांक बहुत पूछा जाता है, तो छियालीसवें स्थान पर भारत आ गया है। फर्स्ट पर कौन है? फर्स्ट पर अभी भी नॉर्वे बना हुआ है, सेकंड पर है न्यूजीलैंड, थर्ड पर है फिनलैंड। भारत है छियालीसवें स्थान पर, पाकिस्तान एक सौ चारवें स्थान पर है। यहाँ का लोकतंत्र बिल्कुल डैमेज है, ठीक है। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की स्थापना 1946 में हुई थी, रॉबिन ब्यू यहाँ के अध्यक्ष हैं और लंदन में हेडक्वार्टर्ड है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए जीवा कार्यक्रम शुरू किया? तो जीवा कार्यक्रम शुरू किया है दोस्तों नाबार्ड ने। नाबार्ड यानी national, national bank for agriculture and rural development, यानी राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक, तो इसने ये शुरू किया है। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयासी में, मुंबई में हेडक्वार्टर है और गोविंद राजुलू चिंटाला जी इसके हैं अध्यक्ष। अगला, आईपीएल 2022 में सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी कौन बने? तो आईपीएल 2022 में सबसे महंगे बिके हैं दोस्तों ईशान किशन। मुंबई इंडियंस की टीम ने पंद्रह दशमलव दो पाँच करोड़ में इनको खरीदा है। पिछली बार क्रिस मॉरिस को राजस्थान रॉयल्स ने खरीदा था सोलह दशमलव दो पाँच करोड़ में, ठीक है ना। तो वो राजस्थान रॉयल्स ने खरीदा था पिछले साल में, इस बार ईशान किशन बने हुए हैं, यहाँ पर इमेज में आपको दिख रहे हैं। तो मुंबई इंडियंस की टीम ने दोबारा से इनको खरीदा हुआ है। अगला, अच्छा इसी में देख लो कुछ और पॉइंट आईपीएल से रिलेटेड। वैसे मैं आईपीएल को आपको जल्द ही वीडियो देने वाला हूँ। टाइटल स्पॉन्सर है टाटा, टाटा वीवो को भगा दिया, टाटा बन गया आप टाइटल स्पॉन्सर। पंद्रहवां एडिशन होगा, इस बार दस टीमें खेलेंगी, दो नई टीमें जुड़ी हुई हैं, इसके बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अगला, वित्तीय साक्षरता सप्ताह 2022 के लिए आरबीआई ने क्या थीम चुना? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया दोस्तों प्रत्येक वर्ष वित्तीय साक्षरता सप्ताह मनाता है, शुरू करता है। इस बार आरबीआई ने थीम चुना है गो डिजिटल गो सिक्योर। क्या? Go digital go secure. Financial literacy week इस बार कब से कब तक मनाया गया? 14 फरवरी से 18 फरवरी। देखिए ये प्रत्येक वर्ष मनाया तो जाता है, लेकिन प्रत्येक वर्ष चेंज रहता है, कोई जरूरी नहीं है कि ये 14 से 18 फरवरी है तो तभी मनाया जाए। पिछली बार जैसे 6 से 12 फरवरी को मनाया गया था, ठीक है ना। तो ये आरबीआई डिसाइड करती है। फिलहाल यहाँ पर आरबीआई के बारे में बाकी चीजें हैं। अभी मॉनेटरी पॉलिसी रेट्स की भी इसने घोषणा की थी, तो रेपो रेट सेम रहेगा, सेम सब कुछ वही रहेगा, मॉनेटरी पॉलिसी रेट्स में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। तो अगर आप पिछली करंट अफेयर की वीडियोस वगैरह देखे होंगे उसमें भी सेम मॉनेटरी पॉलिसी रेट्स आपको देखने को मिले होंगी, ठीक है ना। तो कोई चेंजेस नहीं हुआ है, आपको याद करना है, बहुत ही आसान है। अगला, हाल ही में एचआईवी के सह खोजकर्ता ल्यूक मॉन्टेग्नियर का निधन हो गया, इन्हें किस पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका था? एचआईवी के सह खोजकर्ता थे दोस्तों ल्यूक मॉन्टेग्नियर, इनको दोस्तों नोबेल पुरस्कार मिल चुका था, इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। क्लियर, 2008 में इनको नोबेल मिला था। एचआईवी की खोज 3 जनवरी उन्नीस सौ तिरासी से पेरिस में शुरू हुई थी। अगला, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड रेडियो डे प्रत्येक वर्ष दोस्तों 13 फरवरी को मनाया जाता है। रेडियो के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए, रेडियो ने क्या-क्या योगदान दिया है भूतपूर्व में, उसको जानने के लिए, महत्व के बताने के लिए ये मनाया जाता है। तो 2011 से यूनेस्को के द्वारा इसको मान्यता मिली, 2012 में यूएनजीए के द्वारा इसको मान्यता मिली। इस बार की थीम इंपॉर्टेंट है रेडियो एंड ट्रस्ट। मार्कोनी ने इसकी खोज की थी, रेडियो की खोज मार्कोनी है। आरबीआई ने ई रूपी वाउचर की सीमा बढ़ाकर कितना किया? तो आरबीआई ने ई रूपी वाउचर की लिमिट दस हजार से बढ़ा करके कर दिया है एक लाख रुपए। तो अब से ई वाउचर जो कि अभी आया नहीं है फिलहाल, ई रूपी आने वाला है, इंट्रोड्यूस तो हो गया है लेकिन अभी लॉन्च नहीं हुआ है। तो लॉन्चिंग जब होगी तो एक लाख रुपए तक का वाउचर जारी किया जाएगा और आप उसे एक लाख रुपए तक खर्च कर सकते हो। कोई ज़रूरी नहीं है एक ही बार में खर्च करने की, आप अलग-अलग समय पर अलग-अलग रुपए में भी इसे खर्च कर सकते हो। ये एक वर्चुअल करेंसी होगी आरबीआई की, ठीक है। बजट में भी घोषणा किया था निर्मला सीतारमण जी ने कि आरबीआई अपनी वर्चुअल करेंसी 2023 की शुरुआत तक ला सकता है। अगला, हाल ही में किस कंपनी को लगभग तेईस हजार करोड़ के फ्रॉड केस में सीबीआई ने एफआईआर दर्ज किया? तो दोस्तों एबीजी शिपयार्ड्स लिमिटेड, ये एक कंपनी है, ये है। अभी तक जितना भी आपने बैंक फ्रॉड सुना होगा उन लोगों से कहीं ज्यादा, लगभग दो गुना का ज्यादा ये एबीजी शिपयार्ड लिमिटेड ने घाटा घोटाला किया हुआ है, ठीक है। इसने धोखाधड़ी की है। धोखाधड़ी के मामले में सीबीआई ने केस भी दर्ज कर लिया है। 28 बैंकों से इसने 22,842 करोड़ रुपए का फ्रॉड किया हुआ है एबीजी शिपयार्ड्स लिमिटेड ने। इसके मालिक हैं ऋषि कमलेश अग्रवाल। ये अभी सिंगापुर में भागे हुए हैं, इनको लाया जाएगा। इनके समेत आठ लोगों पर एफआईआर दर्ज किया गया है सीबीआई के द्वारा। सीबीआई स्थापित हुआ था 1942 में, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और महानिदेशक है सुबोध कुमार जायसवाल जी। अगला, हाल ही में किस राज्य ने कैंसर से सुरक्षा के लिए होप एक्सप्रेस की घोषणा की? तो होप एक्सप्रेस की घोषणा की है महाराष्ट्र राज्य सरकार ने। कैंसर से सुरक्षा के लिए ये शुरू किया गया है होप एक्सप्रेस। महाराष्ट्र के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं उन्होंने इसकी घोषणा की है, राजेश टोपे जी ने होप एक्सप्रेस की। ये भारत की एक ऐसी मशीन इसके तहत लगाया जाएगा हॉस्पिटल्स में, काफ़ी लेटेस्ट मशीन होगी, मोजेक थ्री डी विकिरण मशीन, जिसके तहत, जिसके तहत इसका कैंसर का इलाज किया जाएगा। भारत में ये पहली मशीन होगी। अब तक कैंसर के इलाज के लिए लोग दुनिया के अलग-अलग देशों में जाया करते थे, अमेरिका वगैरह में, ठीक है ना। महाराष्ट्र आप देखोगे तो यहाँ पर है लोकेशन इसकी, महाराष्ट्र की, ठीक है। आगे देखते हैं, हाल ही में कहाँ पर चार दिवसीय मरु महोत्सव मनाया गया? तो मरु महोत्सव दोस्तों अभी मनाया गया कहाँ पर? पोखरण, राजस्थान में। राजस्थान के पोखरण में मनाया गया मरु महोत्सव बहुत ही फेमस महोत्सव होता है, वर्ल्ड फेमस ये महोत्सव होता है। इसे जैसलमेर रेगिस्तान महोत्सव भी कहा जाता है, विश्व प्रसिद्ध होता है। तेरह से सोलह फरवरी तक अभी ये मनाया गया, चार दिवसीय। अभी हाल फिलहाल में राजस्थान के कुछ और फेस्टिवल्स मनाए गए, जैसे शरद महोत्सव मनाया गया था, लोकरंग महोत्सव मनाया गया था, पुष्कर मेला मनाया गया था। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे। राजस्थान देखोगे आप मैप में तो यहाँ पर है इसकी लोकेशन, जयपुर यानी पिंक सिटी यहाँ की राजधानी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हाल ही में केंद्र सरकार ने किसके कल्याण के लिए स्माइल योजना शुरू की? तो केंद्र सरकार ने अभी ट्रांसजेंडर्स और भिखारी, इन दोनों के, इन दोनों टाइप के व्यक्तियों के लिए स्माइल योजना शुरू की है। इन दोनों के लिए कल्याणकारी उपायों के लिए ये स्माइल योजना शुरू की गई है। स्माइल का मतलब होता है support for marginalised individuals for livelihood and enterprise. Okay, तो केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने इसे लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस सेना ने सैन्य रण क्षेत्रम नामक हैकथॉन लॉन्च किया? तो सैन्य रण क्षेत्रम नामक हैकथॉन लॉन्च किया है भारतीय थल सेना ने। ये अपनी तरीके का पहला हैकथॉन होगा भारत की किसी भी सेना के द्वारा। इस प्रकार का हैकथॉन अभी इससे पहले नहीं लॉन्च किया गया था। पहला ये हैकथॉन है सैन्य रण क्षेत्रम। तो ये शिमला के महू में आयोजित किया जा रहा है और military college of telecommunication engineering के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस पुरस्कार से सुशोभित बजाज ऑटो के पूर्व चेयरमैन राहुल बजाज का निधन हो गया? तो राहुल बजाज जी को दोस्तों पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका था और इनका अभी हाल ही में निधन हो गया। बजाज ऑटो के ये पूर्व चेयरमैन थे। तो इनको 2001 में भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म भूषण इससे सम्मानित किया गया था।
हालांकि इन्होंने नीरज बजाज को इससे पहले अपने मतलब जाने से पहले गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त कर दिया था। क्लियर? तो ये तो थे दोस्तों जनवरी मंथ के दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। अब हम लोग टॉपिक बाय टॉपिक करके तैयार करेंगे, जैसे ब्रांड एम्बेसडर, बुक्स एंड अर्थर और दिवस थीम। ठीक है, इसको अलग से तरीके से मैं सॉल्व करा दे रहा हूँ, मतलब आपका एंड में एक साथ तैयार करा दे रहा हूँ। तो क्वेश्चंस आपने पढ़ लिया, अब यहाँ भी इसको देख लो अच्छे से, तो यानी कंप्लीट पैकेज आपका मिलेगा। देखिए करंट अफेयर मतलब आपके दिमाग में MJT Education होना चाहिए। करंट अफेयर कैसी भी तैयारी कर रहे हो आप, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, MJT Education ओपन कर लिया करो, ठीक है ना। यूट्यूब पर, आप एप्लीकेशन पर, गूगल पर, कहीं पर भी सर्च करोगे आएंगे हम। बाटा इंडिया की बनाई गई brand ambassador Disha Patani, good dot के नीरज चोपड़ा, रिन्यू बाय के बनाए गए राजकुमार राव और जैकब क्रिक्स मिताली राज इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई। बैंक ऑफ बड़ौदा की सैफाली वर्मा और मेडी बडी के अमिताभ बच्चन को बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है ना। इसके अलावा नीरज चोपड़ा को मैंने बताया था टाटा एआईए का बनाया गया ब्रांड एम्बेसडर। राजकुमार राव को कैसीफाई का बनाया गया है, कैसीफाई। इसके अलावा ये टीचमिंट के भी हैं, टीचमिंट के भी हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अब दिवस और थीम की बात कर लेते हैं। दिवस और थीम में एक फरवरी को दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड ने छियालीसवां स्थापना दिवस मनाया। विश्व आर्द्र भूमि दिवस या वर्ल्ड वेटलैंड डे दो फरवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड कैंसर डे भी मनाया जाता है चार फरवरी को। इसके अलावा चार फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस भी मनाया जाता है। ये क्लोज द केयर गैप आप याद रखेंगे। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय विकास सप्ताह छह फरवरी से बारह फरवरी के बीच में मनाया जाता है, उन्नीस सौ नब्बे से शुरू हुआ था। विश्व दलहन दिवस दस फरवरी को मनाया जाता है। ग्यारह फरवरी को विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। बारह फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया जाता है और तेरह फरवरी को दो महत्वपूर्ण दिवस विश्व रेडियो दिवस और राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। रेडियो दिवस की तो आपको थीम याद रखनी है, रेडियो एंड ट्रस्ट, और राष्ट्रीय महिला दिवस आपको याद रखना है सरोजनी नायडू की जयंती पर मनाया जाता है। पंद्रह फरवरी को दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय चाइल्डहुड कैंसर दिवस मनाया गया। क्लियर? अब बात करेंगे बुक्स एंड राइटर्स की। फियरलेस गवर्नेंस ये बुक लिखा डॉक्टर किरण बेदी जी ने। ऑपरेशन खत्म ये लिखा आरसी गंजू और अश्विनी भटनागर ने। द क्लास ऑफ 2006 ये लिखा आकाश कंसल ने। गोल्डन बॉयज नीरज चोपड़ा ये लिखा नवदीप सिंह गिल ने। इंडिया that is Bharat ये लिखा जे साई दीपक ने और अटल बिहारी वाजपेयी ये लिखा सागरिका घोष ने। ये तो थे दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चंस करंट अफेयर के। एक से पंद्रह फरवरी आपका पूरा तैयार हो गया। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वादा करो मुझसे वीडियो को लाइक करोगे ज़्यादा से ज़्यादा और कम से कम दोस्तों पांच दोस्तों के पास आप लोग शेयर जरूर करोगे। आप लोग शेयर करोगे ना तो मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ता है। आप लोग को देखो मंथली करंट अफेयर इतनी पसंद आती है, इसलिए मैं भी अपना पूरा जान झोंक देता हूँ उसको बनाने में। इसीलिए पूरा recorded class jerk free content देने का प्रयास करता हूँ। पूरी मेहनत के साथ ये वीडियो लाई जाती है। तो आप प्लीज़ इसको शेयर करो, लाइक करो, अपने दोस्तों के पास इस तक पहुंचाओ, ठीक है। चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखो, हर महीने आती है वीडियो, ठीक है ना। और हमारे जो बैचेज हैं इनको आप ले सकते हो, तैंतीस परसेंट डिस्काउंट पर अवेलेबल हैं। ये डिस्काउंट ऑफर जल्दी ही समाप्त हो जाएगा।
उत्तर प्रदेश का लेखपाल बैच है, खाकी बैच है, जीएस बैच भी आप ले सकते हो। जीएस बैच सबसे बेस्ट बैच मुझे लगता है, ठीक है, क्योंकि सामान्य ज्ञान में बहुत लोगों को तकलीफ होती है, दो साल तक आप इसे एक्सेस कर सकते हो। इंडिविजुअल बैचेस भी हैं, हिंदी के, अंगणित के, इकोनॉमी के, पॉलिटी के, आप ये सारी चीज़ें ले सकते हो। एमजेटी ऐप पर अवेलेबल है, गूगल प्ले स्टोर पर जाना है, एमजेटी ऐप डाउनलोड करना है। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हो। देखिए एमजेटी ऐप में जाने के बाद यहाँ पर वीडियो कोर्स में आपको जाना है। व्हाट्सएप का नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से संपर्क कर सकते हो या फिर आप जुड़ सकते हो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का। अपना ध्यान रखिए, एग्जाम की तैयारी कीजिए। मिलते हैं अगले दिन की वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।